मेरा कहने का मतलब है कि अगर मैं बोल रहा हूं कि आपसे कोई living organisms हैं, यहाँ पर हम बात करना है living organisms की और मैंने कहा आपसे की growth होती है, but from inside. तो जितने भी living organisms हैं, मैं हूँ, आप हैं, जितने भी human beings हैं, animals हैं, bacteria हैं, कुछ भी हैं, उनमें जो growth है वो inside से हो रही है, मतलब शरीर के अंदर से हो रही है, कभी आपने देखा है कि बाहर से कोई मिट्टी उठके आई, आपके कहीं यहाँ डॉले शोले पर लग गई और आप समझाने के लिए दिखा रहा हम सिर्फ, तो living organisms में जो growth होती है, वो inside से होती है, अंदर की तरफ से होती है, बलकि और जो यह जो non living organisms हैं, जैसे कि मैं आपको example दिया, mountains, इनमें जो growth होती है, वो कैसी होती है, इनमें, outside, इनमें जो growth होती है, वो बाहर की तरफ से होती है, जैस कि मिट्टी उड़के